हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज देखिए ये वेस्ट और बेकार फटा हुआ जो हमारा स्टोरेज बैग है, जो ब्लैंकेट के साथ आता है, आज हम इसका यूज़ करने वाले हैं। तो बहुत ही अच्छा यूज़ मैं इसका करने वाली हूँ। तो ये देखिए, ये फट गया था, इसकी जिप वगैरह के पास से चारों तरफ से ये फटा हुआ है। तो इसका मैं देखिए कैसे यूज़ करूँगी। सबसे पहले मैं इसकी जो जिप है वो मैं निकाल लेती हूँ अलग, जो चैन है। और इसके जो सब पार्ट्स हैं, जो ऊपर और नीचे वाला जो बेस पार्ट है और टॉप पार्ट है, उसको निकाल कर मैं अलग कर लूँगी और जिप को निकाल कर अलग कर लूँगी। तो कुछ इस तरीके से आपको निकाल कर उसको अलग-अलग कर लेना है। बहुत ही अच्छा यूज़ इसका होने वाला है और आपके बहुत ही काम आने वाला है। और आपको अलग से भी जिप नहीं लेनी पड़ेगी, यही जिप आपके काम आ जाएगी। और इसका टॉप और बेस पार्ट आपके ये भी काम आएगा। तो देखिए कुछ इस तरीके से मैंने अलग कर लिया है, क्योंकि जो इसका टॉप पार्ट और बेस पार्ट होता है वो काफ़ी स्टफ और अच्छा होता है। तो इसको हम फेंकेंगे नहीं और जिप का भी हम यूज़ करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम कटिंग करके देखिए मैंने इसको अलग-अलग निकाल लिए हैं। और इस पर बेड शीट, मेरे पास ओल्ड बेड शीट थी तो उसका कपड़ा मैंने लगाकर इसको चारों तरफ से सिलाई कर लिया है। देखिए उसी शेप में मैंने इसको कट कर लिया था और देखिए सेम ये मैंने दो पीस तैयार कर लिए हैं। और इसके जो है चारों तरफ का भी मैंने तैयार कर लिया है, लेकिन वो अभी मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग नहीं है। इसी तरीके से आपको कहीं पे भी एक जगह मार्क करके और इसके मेज़रमेंट ले लेने हैं चारों तरफ के। तो ये देखिए जिस तरीके से मैं यहाँ से इसके मेज़रमेंट ले रही हूँ। तो इसके मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग ही आपको जो है बाकी के पीस तैयार करना है, जो आपका बीच में लगेगा। तो ये देखिए ये हमारा आया है जो है सेवेंटी सिक्स इंच का। और आपको इसकी हाइट अपने अकॉर्डिंग ले लेनी है, आपको जितनी भी हाइट चाहिए, जितना ज़्यादा आप इसमें सामान स्टोर करना चाहते हैं उसी के अकॉर्डिंग आपको हाइट लेनी है। मैंने ट्वेल्व इंच की हाइट इसकी ली है। और देखिए इस पे मैं जिप लगाऊंगी तो जिप वाला पार्ट मैं जिप की साइज़ के अकॉर्डिंग आप ले लीजिए। तो मेरा जो है सिक्सटी वन के करीब जो है जिप है, तो मैं यहाँ से उतना ही लूँगी और बाकी का जो है कट कर दूँगी।
तो इतना ले लीजिए। ये मेरा देखिए सिक्सटी थ्री आया है, तो वो सिक्सटी थ्री ले लिया है मैंने क्योंकि मेरी जो जिप है वो इतनी ही है। और बाकी का जो हमारा बचा आप जो है सेवेंटी सिक्स में से सिक्सटी थ्री माइनस कर दीजिए और जो बचा आप उसका यहाँ से मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग उतना ही ले लीजिए दूसरा पीस। और उसमें बस वन इंच प्लस कर दीजिए, ज़्यादा आपको प्लस नहीं करना है क्योंकि अगर ज़्यादा प्लस करेंगे तो कपड़ा एक्स्ट्रा आपका बच जाता है। तो ये देखिए मैंने जो है उतना ही ले लिया है और मार्क करके इसको कटिंग कर दूँगी। और इसकी हाइट आप पहले जिप लगाएंगे दूसरे वाले पार्ट में और उसके अकॉर्डिंग आपको इसकी हाइट लेनी है। ये देखिए मेरे पास ये टुकड़ा था तो मैंने पूरा क्विल्ट कर लिया था और ये मैंने प्लास्टिक बैग इसमें लगाया हुआ है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे पहले आपको जो है जिप जॉइंट कर लेनी है। इस तरीके से रख के पूरे पे आपको यहाँ से जिप को लगा लेना है। तो ये देखिए जिप हमने अब लगा ली है। अब जिप लगाने के बाद जो भी हमारा पार्ट यानी ट्वेल्व इंच का जो था, जिप लगाने के बाद जितना भी हुआ है उतना ही मुझे ये पार्ट रखना है, बाकी को मैं कट कर दूँगी। तो कुछ इस तरीके से यहाँ से फोल्ड किया मैंने और इसको यहाँ से कट कर दे रही हूँ। ये देखिए, और इसको यहाँ से इस तरीके से रख के इस पर सिलाई कर देंगे और इसका दूसरा हिस्सा भी यहाँ से लेंगे और दूसरे हिस्से पे रख के आप सिलाई कर देंगे। तो ये देखिए, और इसके बाद हम क्या करेंगे, सिलाई करने के बाद ये दो स्ट्रैप लिए है मैंने, दो इसके हैंडल हमें बनाना है। तो हैंडल बनाने के लिए ये मैंने लिया है ट्वेंटी फाइव। आप अपने अकॉर्डिंग हैंडल ले सकते हैं। तो सॉरी मैंने लिया था एटीन इंच का और एटीन इंच के दो हैंडल लिए थे और पट्टी ली थी मैंने एटीन बाई फोर की। तो इस तरीके से उसकी पट्टी बना लीजिए, मैंने पट्टी बना ली है। सेंटर में मार्क कर लीजिए आप उसके जो जिप वाला पार्ट है उधर से भी और दूसरी साइड से भी सेंटर में मार्क आपको करना है, जिप को जिप का सेंटर निकालना है। तो ये देखिए इसका सेंटर मार्क हमने लगा लिया। सेंटर मार्क लगाने के बाद जो आपको स्ट्रैप लगानी है उसका मार्क लगाना है three and half inch, three and half inch पे दोनों साइड, और यहाँ पे आपको सिलाई कर देनी है। तो आपके जो स्ट्रैप है वो अटैच हो जाएगी। सेम प्रोसेस आपको दूसरे पार्ट में करना है, इसमें भी आपको सेंटर निकालना है और सेंटर निकालने के बाद आपको थ्री एंड हाफ इंच एक साइड और थ्री एंड हाफ इंच एक साइड, दोनों साइड आपको लेनी है और स्ट्रैप को अटैच कर देनी है।
ये देखिए दोनों साइड मैंने रख दिया इसी तरीके से और स्ट्रैप को अटैच कर दीजिए। ये स्ट्रैप अटैच कर दी है मैंने। अब स्ट्रैप अटैच करने के बाद जो सेंटर पॉइंट हमने निकाला था जिप का, जिप वाले पार्ट से, तो इसी तरीके से इसके सेंटर से सेंटर मिलाते हुए रखेंगे और चारों तरफ से इसको सिलाई कर देंगे। तो ये देखिए चारों तरफ से मैंने इसको सिलाई कर दिया है। और अब जिप की साइड हमारी रह गई है तो उस साइड से भी दोनों साइड का आपको क्या करना है, सेंटर निकालना है दोनों पार्ट का, और उसके सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए इसको भी चारों तरफ से स्टिच कर लेंगे। तो देखिए इसको भी स्टिच कर लिया है। रफ एंड पार्ट आपको क्लियर करने हैं तो आप पाइपिंग वगैरह लगा सकते हैं। आ, मैं इसमें पाइपिंग नहीं लगा रही हूँ क्योंकि मुझे कुछ ज़्यादा ज़रूरत नहीं लग रही है पाइपिंग की। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारा ये बैग बन के तैयार हो गया है। और इसमें आप काफ़ी बड़े साइज़ का हैवी कंबल भी रख सकते हैं, हैवी ब्लैंकेट आपका इसमें आ जाएगा, क्योंकि मैंने जो इसके हाइट रखी है वो जो है ट्वेल्व इंच काफ़ी काफ़ी ज़्यादा रखी है। और ये वैसे भी मेरा बिग साइज़ का ही बैग था, तो मैंने ये बिग साइज़ का जो है स्टोरेज blanket storage bag मैंने तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। बहुत ही यूज़फुल यूज़फुल आइडियाज़ मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए आपका स्टोरेज बैग भी बन गया है और आपका कुछ इसमें ज़ीरो ऑफ कॉस्ट में ये तैयार हो गया है, बहुत हैवी साइज़ के ब्लैंकेट के लिए, और आपका कोई भी पैसा जिप वगैरह के लिए भी नहीं लगा है। तो फ्रेंड्स।